दोस्तों आज से मैं मतलब की इस वीडियो के बाद से एक नया स्रीज, टैपिंग का स्रीज शुरू करने वाला हूँ दोस्तों, जिसमें मैं हिंदी और इंग्लिस दोनों टैपिंग को आपको सिखाने वाला हूँ तो दोस्तों यदि आपके पास कंप्यूटर या फिर टैप राइटर है तो फिर आप उसमें बहुत यसानी से टैपिंग को कर सकते हैं और सिख सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप हैसो अपने मोबाइल में एक्स्टरनल कीबोर्ड को करनेक्ट कैसे करेंगे और उसमें टैपिंग कैसे करेंगे टाइपिंग कैसे करना है यह तो मैं आपको next वीडियो में ही बताऊँगा कि अबल इस वीडियो में मैं आपको mobile में external keyboard को connect करने के लिए सिखाऊँगा तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों यह रहा मेरा mobile और यह रहा मेरा keyboard यह जो keyboard है यह वायर वाला keyboard है देख सकते हैं तो मैं इन दोनों को आपको connect करके दिखाने वाला हूँ ठीक है तो वायर वाला keyboard को mobile से connect करने के लिए आपको जो है इस तरह का OTG cable purchase करना पड़ेगा यह भी OTG cable है यह टाइप C वाला है तो इस तरह को OTG cable आप जो है offline यह online purchase कर लिजे ठीक है तो यदि यहाँ पर wire नहीं रहता यह Bluetooth वाला keyboard रहता तो फिर यहाँ पर OTG cable या इस तरह का कोई भी cable का जोल जाल नहीं होता लेकिन यह तार वाला keyboard है वायर वाला keyboard है इस वायर वाले keyboard को mobile से connect करने के लिए इस OTG cable का जोरत पड़ता है यदि Bluetooth से connect होता यह Bluetooth वाला keyboard रहता तो कुछ नहीं करना पड़ता यहाँ पर Bluetooth on कर देते यहाँ mobile में Bluetooth on कर देते डारेट connect हो जाता लेकिन यह वायर ओला है तो देखिए इसको connect कैसे करेंगे तो connect करने के लिए इस OTG cable को यहाँ पर लगा देंगे ठीक है यह जो वायर है यह keyboard होला है तो इसको यहाँ पर लगा देंगे पिछे side यहाँ पर इस तरह लगा देंगे लग गिया उसके बाद इसका जो यहाँ वाला हिस्सा है यह लगेगा mobile में इसको mobile में इस तरह लगा दीजिए लग गिया उसके बाद कुछ-कुछ mobile में होता है कि direct ले लेता है कुछ-कुछ mobile ऐसा होता है जिसमें OTG connection को on करना पड़ता है तो यदि आपके mobile में direct ले लिया तो ठीक है नहीं लिया यहाँ पर बोलेगा उपर में कि configure physical keyboard यहाँ पर टैप कीजिए उसके बाद यहाँ पर यदि आपका direct OTG cable दिखा दे रहा है OTG connection तो आप उसको direct own कर दीजिए और यदि नहीं दिखा रहा है तो आप यहाँ पर इसे setting में जाईए यहाँ पर mobile का setting में जाईए ठीक है setting में जाने के बाद यहाँ पर आपको search करना है अब यहाँ पर यह keyword काम कर रहा है इसलिए यहाँ पर टैप ने हो रहा है यहाँ पर लिखना पड़ेगा OTG ऐसे ठीक न यहाँ पर OTG आ जाएगा तूस्स OTG को आपको करना क्या है OTG connection को on कर देना मेरा direct ले लिया ठीक है आप mobile का जो notepad दिया हुआ होता है इसमें भी tapping कर सकते हैं या तो फिर मैं और भी बता रहा हूं इसमें भी आपको जो भी लिखना है देखिए यहाँ पर connect है wire के through से अब मैं यहाँ पर देखिए जो भी tap कर रहा हूं बहुत ही असानी से यहाँ पर लिखाते जा रहा ठीक है तो जैसे इसमें भी करके दिखाते हैं तो देखिए मैं यहाँ पर जिस भी बटन को प्रेस कर रहा हूं यहाँ पर टाइपिंग हो रहा है लिखाते जा रहा है ठीक है तो इसी तरह आप है सो या तो फिर WPS या तो ओफीस और भी बहुत सारा application होता है या तो फिर word हो गया या त इस भी बटन को कीबोर्ड में प्रेस कर रहा हूं वहाँ लिखाते जा रहा है तीस तरह फैसो OTG केबल की मदद से connect कीजिए या तो यदि आपका keyboard Bluetooth वाला होगा ताप उसे भी असानी से connect कर सकते हैं इस वीडियो में मैं तो Bluetooth वाला नहीं बता सकता हूं क्यूंकि मेरा जो keyboard है वह वायर वाला है किसी तरह फैसो connect कर लिजिए उसके बाद मैं नेश्ट वीडियो में बताऊंगा कि टाइपिंग कैसे किया जाता है जैसे यहाँ पर बहुत सारा देख रहे है एस लेके जेड तक है तो इसको आप फैसो किस उंगली से कौन से बटन को प्रेस करेंगे कैसे इसका एक अलग ही स्रीज है तो यह में नेश्ट वीडियो में आपको बताऊंगा दोस्तों